MP_farming47 में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। तो आज हम आपको मक्के की दो शानदार फील्ड दिखा देते हैं और दोनों में कंपैरिजन आप सभी को दिखाएंगे कि क्या-क्या, अ, कंपैरिजन है और कौन-कौन सी चीज़ों को विशेष रूप से ध्यान में रखना चाहिए। अब अगर इस एरिया के बारे में बात करें तो यहाँ क्या होता है कि पूरे खेत का मतलब ऊपर जो खेत है इस साइड का चारों तरफ का पानी यहीं से निकल के खेत से बाहर जाता है। इसलिए क्या है कि मेन चीज़ ये है कि यहाँ अगर सोयाबीन की फसल लगाएंगे तो या तो अधिक पानी की वजह से ख़राब हो जाती है या फिर जो पानी आता है उसकी वजह से ख़राब हो जाती है। तो इसलिए यहाँ क्या है कि आप इधर देखोगे तो इधर भी सोयाबीन लगी हुई है, इधर भी सोयाबीन है, सा-, चारों तरफ सोयाबीन की फसल लगी हुई है। लेकिन यहाँ पर ये जो दो प्लाट हैं इसमें सिर्फ मक्का की फसल लगाई गई है। अब हमारा जो क्षेत्र है क्या है कि ऐसे फार्मर जो कि सोयाबीन का सीड अफोर्ड नहीं कर पाते तो मक्का थोड़ा सा सस्ते में काम चल जाता है, इसलिए मक्का लगाते हैं। और उसके साथ अगर बात करें कि ऐसी जगह या फिर ऐसी ज़मीन जहाँ पर सोयाबीन की फसल नहीं हो पाती, वहाँ आपका सबसे बेस्ट ऑप्शन है मक्के का। तो मक्के की फसल आप लगा सकते हैं। उसके साथ में क्या होता है कि जहाँ सोयाबीन का प्रोडक्शन नहीं हो पाता है, जैसे अगर बात करें कि आपका जो प्रोडक्शन है आप लॉन्ग टाइम से सोयाबीन लगाते आ रहे हैं, लेकिन आपको क्या है कि उसका सही तरीके से उत्पादन नहीं मिल पाता। जैसे कई किसान ये बोलते हैं कि हमारा आठ कुंटल दस कुंटल प्रोडक्शन हो रहा है, लेकिन अब ऐसे किसान ये कुछ ऐसे किसान रहते हैं जो कि सही तरीके से मैनेज नहीं कर पाते और उनका जो उत्पादन है लगभग एक से दो कुंटल पर एकड़ के हिसाब से आता है, एक से दो कुंटल पर बीघा के हिसाब से आता है। तो थोड़ी सी समस्याएं होती हैं। तो ऐसे किसानों को मक्का की फसल लगा देना चाहिए, सबसे सेफ़ है मक्के की फसल। अगर आपने लगा दी तो उसका हंड्रेड परसेंट आपको उत्पादन मिलेगा ही मिलेगा। अब क्या है कि सत्ताईस दिन हो चुके हैं, इसमें हर्बिसाइड नहीं डाला था, इसलिए क्या है कि एक नई योजना ये बनाई है कि हर एक लाइन में जो दो फीट का गैप है उसमें हर एक टंकी से डालना है, जिसमें क्या है कि दो सौ लीटर पर एकड़ के हिसाब से इसमें पानी लगेगा। अब पानी लगेगा तो थोड़ा सा पानी तो ज़्यादा लगेगा, लेकिन उसका सही तरीके से रिजल्ट, रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि अभी देखें तो फसल सत्ताईस दिन की हो चुकी है तो कवरेज बहुत ज़्यादा कर रही है। जैसे अगर माने तो अभी अगर आप देखेंगे तो ज़मीन बहुत कम आपको दिख रही है। तो इसका मेन, अ, रोल ये रहता है कि सेवेंटी फाइव परसेंट कवरेज करके रखा है मक्के की फसल ने। अब घास जो नीचे है उसको मारने के लिए लाइन बाई लाइन मतलब रो से चलना पड़ेगा, ताकि मक्के पर कवरेज थोड़ा सा कम हो और घास को थोड़ा सा ज़्यादा कवरेज कर लें। इसमें समय बहुत ज़्यादा लगेगा, लेकिन इसमें घास कंट्रोल करने का सिर्फ एक यही तरीका है। अब उसके साथ में दोनों में अगर कंपैरिजन करके देखें तो ये जो फील्ड है ये पानी से पहले लग चुकी थी, मतलब जब बारिश आई ही नहीं थी तब इसमें लगा दी गई थी ये फसल। और, और जो अपना मोटर नलकूप की जो सिंचाई रहती है बोरवेल की, उससे इसकी सिंचाई की गई थी और स्प्रिंकलर से इसको चलाया गया था, स्प्रिंकलर से उगाया गया था। तो स्प्रिंकलर से उगाने के बाद इसकी ये कंडीशन है। अभी अगर आप देखें तो मक्के की फसल इसको लगभग लगभग अगर देखा जाए तो दस से पंद्रह दिन ये थोड़ा सा एक्स्ट्रा इसको हो चुके हैं। लगभग देखें तो पैंतीस से चालीस दिन की ये वाली फील्ड हो चुकी है, जिसमें आपको घास पर्याप्त मात्रा में दिख रहा है। इसमें हर्बिसाइड भी यूज़ किया गया था, लेकिन सही तरीके से यूज़ ना करने की वजह से उसका कोई रिजल्ट मिला ही नहीं। अभी इस कंडीशन में अगर घास है तो इस कंडीशन में भी किसान हर्बिसाइड का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन आपको लाइन वाइज चलना पड़ेगा, रो वाइज। और अगर आपकी जो फसल लगभग चार फीट पाँच फीट की हो चुकी है, उसमें चलना थोड़ा सा मुश्किल है, तो बढ़िया आपका यूरिया लें। यूरिया के साथ में आप अल्ट्राजीन को मिक्स करें और उसके साथ में आप, अ, खेत में फूंक दें।
तो थोड़ा बहुत आपकी फसल को हो सकता है कि अटैक हो, लेकिन अल्ट्राजिन से कोई अटैक नहीं होता, अल्ट्राजिन से कोई नुकसान नहीं होता। जो चौड़ी पत्तियाँ घास है ये कंट्रोल हो जाएगा ताकि घास थोड़ा सा कम हो। अब इस कंडीशन में भी आप क्या है कि हर्बिसाइड का इस्तेमाल कर सकते हैं, line to line, line wise आप डाल सकते हैं, ये कंडीशन है। तो दोनों में कंपैरिजन अगर देखें तो इसमें मूंग की फसल लगाई गई थी, ये पूरा खाली था, इसमें रिवर्सिबल प्लाउ करा हुआ था, उसके बाद में फिर डायरेक्ट इसमें पानी आ गया था जल्दी, तो कल्टीवेटर करने के बाद फिर इसमें सड्डल से बो दिया था। अब इस वाले खेत में अगर देखें तो मूंग की फसल लगाई गई थी, रिवर्सिबल प्लाउ नहीं किया गया, कल्टीवेटर से एक दो बार खेत बनाया, उसके बाद फिर फसल लगा दी गई। तो इसकी ये कंडीशन है। तो दोनों का कंपैरिजन आप सभी ने देखा। और उसके साथ में मूंग में या फिर अपना जो मक्के की फसल आती है, इसमें अगर आपको कोई भी क्वेश्चन हो तो उसके बारे में आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, ताकि हम आपको आगे भी इस तरीके की जानकारी बता सकें। अभी जो लाइन वाइज डल रहा है इसमें हर्बिसाइड, उसका क्या रिजल्ट रहेगा ये भी हम आप सभी को बाद में दिखाएंगे, लगभग सात से आठ दिनों के बाद में। अभी क्या है इसमें देखें तो सत्ताईस दिन की फसल है, इसमें जब फसल बीस दिन की हो गई थी उसके बाद फिर इसमें एक पर एकड़ नाइट्रोजन डाल दिया था। और इसमें अगर देखें तो 25 केजी प्रति एकड़ के हिसाब से डीएपी डाइअमोनियम फास्फेट मिला के मिक्स करके फिर उसमें लगाया गया था। मतलब सीड कम फर्टिलाइजर वाली सीड थी जिसमें सीड अलग चलता था, उसके साथ में हर्बिस अपना जो खाद है ये अलग चलता था। दो गिलास डाल दो, डालो। ये ये लगभग पंद्रह से अट्ठारह लीटर की है, ये घोल बना दिया गया था और ऐसे इसमें डल रहा है।